Good morning children and dear parents. आज हम लोग एलकेजी के क्लास में हिंदी पढ़ेंगे। बच्चों, हम लोग आज हिंदी में कविता सीखेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ये देखिए बच्चों, ये क्या का चित्र है? जी हाँ, ये गाय का चित्र है। गाय आप लोगों ने देखा है ना अपने घरों के आसपास? ये, ये गाय का चित्र है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि आज के कविता का क्या नाम है। हमारे कविता का नाम है गाय। गाय कविता आपके पाठ्य पुस्तक पूजा गीतमाला में दिया हुआ है, तो आप लोगों को इसका अच्छे से अभ्यास करना है और अच्छे से याद करना है इसे। ये देखिए बच्चों, कविता संख्या तीन, गाय। तो चलिए अभी हम सबसे पहले इसे पढ़ेंगे। तो आप लोगों को मिस के साथ-साथ इसे बोलना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। कविता गाय। गाय हमारी भोली भाली, सुंदर प्यारी बड़ी निराली, बछड़ा इसका बड़ा दुलारा, माता की आँखों का तारा, खाकर भूसा करे जुगाली, गाय हमारी भोली भाली। तो बच्चों, अभी हम लोगों ने इसे पढ़ा है। अभी हम लोग फिर से इसे पढ़ेंगे, क्योंकि बार-बार अभ्यास करने से आप लोगों को कविता अच्छे से याद हो जाएगी। तो चलिए हम इसे फिर से पढ़ेंगे। गाय हमारी भोली भाली, सुंदर प्यारी बड़ी निराली, बछड़ा इसका बड़ा दुलारा, माता की आँखों का तारा, खाकर भूसा करे जुगाली, गाय हमारी भोली भाली। तो बच्चों, इस कविता में क्या बताया जा रहा है? इस कविता में बताया जा रहा है कि गाय भोली भाली है। तो चलिए अब हम लोग इसका एक्शन सीखेंगे। आप लोगों को कविता का एक्शन सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कविता को एक्शन के साथ बोलना अच्छा रहता है, अच्छा लगता है। तो मिस भी जब सुनेंगी आप लोगों से ये कविता तो वो एक्शन के साथ ही आप लोगों से सुनेंगी। तो इसका एक्शन सीखना ज़रूरी है ना? तो चलिए अभी मिस आप लोगों को एक्शन सिखाएंगी, ध्यान से देखिएगा बच्चों। गाय हमारी भोली भाली, सुंदर प्यारी बड़ी निराली, बछड़ा इसका बड़ा दुलारा, माता की आँखों का तारा, खाकर भूसा करे जुगाली, गाय हमारी भोली भाली। तो बच्चों, कैसा लगा आप लोगों को इसका एक्शन? अच्छा लगा ना? तो चलिए मिस आप लोगों को एक बार फिर सिखाएंगी। आप लोगों को ध्यान देना है और साथ-साथ अभ्यास भी करना है। तो चलिए हम फिर से सीखते हैं इसे। गाय हमारी भोली भाली, सुंदर प्यारी बड़ी निराली, बछड़ा इसका बड़ा दुलारा, माता की आँखों का तारा, खाकर भूसा करे जुगाली, गाय हमारी भोली भाली। तो बच्चों, अच्छा लगा ना आप लोगों को? तो चलिए अब हम लोग साथ में करेंगे। तो आप लोग खड़े हो जाइए, हम लोग साथ में इसे करेंगे। एक्शन तो आप लोगों को अच्छे से याद हो गया ना बच्चों? तो चलिए। गाय हमारी भोली भाली, सुंदर प्यारी बड़ी निराली, बछड़ा इसका बड़ा दुलारा, माता की आँखों का तारा, खाकर भूसा करे जुगाली, गाय हमारी भोली भाली। तो बच्चों, आप लोग फिर से करेंगे इसे एक साथ? तो चलिए एक बार फिर से करेंगे तो अच्छे से याद हो जाएगा आप लोगों को। चलिए।
गाय हमारी भोली भाली, सुंदर प्यारी बड़ी निराली, बछड़ा इसका बड़ा दुलारा, माता की आँखों का तारा, खाकर भूसा करे जुगाली, गाय हमारी भोली भाली। तो कैसा लगा बच्चों? अच्छा लगा ना आप लोगों को एक्शन के साथ करने में? ऐसे ही आप लोगों को इसका अभ्यास घर में करना है और अच्छे से इसे याद करना है। तो बच्चों, अब बताइए इस कविता में क्या बताया जा रहा है? इस कविता में क्या कहा जा रहा है बच्चों? गाय कैसी है? गाय भोली भाली, सुंदर प्यारी और बड़ी निराली है। इसका बछड़ा कैसा है बच्चों? इसका बछड़ा बड़ा दुलारा है। वो अपनी माता की आँखों का तारा है। और ये क्या खाकर जुगाली कर रही है बच्चों? ये भूसा खाकर जुगाली कर रही है, अपना खाना खाकर जुगाली कर रही है। जुगाली का क्या मतलब होता है? जुगाली का मतलब होता है खाना को धीरे धीरे चबा कर खाना। तो वो धीरे धीरे जुगाली कर रही है। तो बच्चों, इसी प्रकार से इस कविता को अच्छे से याद करना है और इसका अभ्यास करना है, वो भी एक्शन के साथ। धन्यवाद।